दोस्तों कभी तो आपके मन में भी ये सवाल आया होगा कि क्या होगा अगर हम अपने घर के बल्ब को, मोटर को, मिक्सी को, वाशिंग मशीन को या कोई भी आपका इलेक्ट्रिकल एकुपमेंट को जिसमें हम फेज और न्यूटरल के सप्लाई देते हैं, अगर उसमें न्यू अगर हम ऐसा करते हैं, इस वीडियो के अंदर हम जानेंगे, वीडियो काफी जादा इंट्रेस्टिंग और नॉलेजबल होने वाली है, I am विशाल, इलेक्ट्रिकल एंड एलेक्ट्रोनिक्स इंजीनियर, विदाउट वेस्टिंग अने टाइम, आपनी वीडियो को स्टार् रिप्लेस करकर कोई भी आप एलेक्ट्रिकल एक्विमेंट मान सकते हैं अपने घर के अंदर का, क्योंकि हमारे घर के अंदर दी जाती है सिंगल फेस्ट प्लाई, सिंगल फेस्ट में एक फेस्ट आता है, जिसमें 220 वोल्टेज आ रही होती है, और एक नूट्रल आ रहा होत है, फेस्ट वोल्टेज के थूरू करंट आता है, हमारे सर्किट के अंदर घूमता है, और वो न्यूटल वायर के थूरू चले जाता है, जिसकी वैसे जो हमारा सर्किट है, वो रनिंग कंडिशन में आ जाता है, यह तो होगे नॉर्मल कंडिशन की बात, अब मैंने बल्ब जिस नहीं आएंगे, ना तो बल्ब लास्ट होगा, ना ही बल्ब जलेगा, और बल्ब के साथ कोई भी जो है, ऐसी कंडिशन और आइस नहीं होगी, कि जो हमारा बल्ब है, वो डैमेज हो जाए, उसका फिलामेंट जो है, वो जल जाए, तो ऐसा क्यों, ऐसा किस वज़े से, अगर आप लेक्रिकल के हो, तो आपको 100% पता होना चाहिए, अगर आप नहीं हो, तो मैं बता देता हूँ, जब भी किसी भी चीज के अंदर करेंट का फ्लो होता है, वो होता है, वो होता है, वो जो पॉजिटिव टर्मिनल है, वो तो 9 वोल्ट का है, और जो आपका नेगि मैं कहता हूं कि government हमारे घर के अंदर 220 वोल्ट की supply देती है तो इसका कहने का मतलब क्या हुआ कि जो फेज वायर है वह तो हो गया 220 जो आपका न्यूटल वायर है वह गया जीरो तो 220 माइनस जीरो इस इकोल स्टू में 220 तो इस तरह से जो है हम अपने potential difference को देखते हैं अब हमने बल्ब के एक्रोस अगर 220 जनरेट करा में इस एक फेज दिया एक न्यूटल दिया तो हमारे बल्ब जैल जाएगा क्योंकि उसकी जो कंस्ट्रक्शा ने उसकी जो डिजाइनिंग है वह 220 के अकॉर्डिंग हमने जनरेट कर रख किया है लेकिन मैं अगर न्यूटल वायर को फेस से बदल लेता हूं तो फेस में आ रहा था हमारा 220 और अल्रीड एक 220 वहां पर है तो 220 माइनस 220 इस इकोल स्टू जीरो जीरो होने का मतलब क्या हुआ वोल्टेज डिफरेंज जीरो होने का मतलब यह हुआ कि बलब के अंदर कोई भी ऀसकानी लूट योगे अर्थ पे अर्थ का potential 0 voltage होता है और हमने 220 का पकड़ा 66 kb की लाइन पकड़ी अपने 33 kb की लाइन पकड़ी कोई भी जादा से जादा voltage आपने पकड़ लिया तो वो voltage इतना जादा था और अर्थ का था 0 तो 33 kb minus 0 इस cost में 33,000 volt का जो जटका है आपकी वाटी को लगेगा उस condition में तो current का flow जब ही होता है अगर आप एक कोई insulating source पहन लोगे जिसमें से current जो है flow नहीं होता है कोई resistive source पहन लिया तो उस condition में क्या होगा कि जो हम अर्थ के contact में नहीं आएंगे तो हमें shock नहीं लगेगा क्योंकि नीचे वाला जो 0 volt है वो हमें मिली ही नहीं रहा सेम condition हमारी bulb के अंदर आती है जब भी हम 220 और 220 देते हैं तो 0 voltage difference create होता है जिसके विसे current का ही flow नहीं होता तो हमारे bulb के अंदर कोई भी changes नहीं आते तो bulb किस condition में फट सकता है क्या उसका element break हो सकता है एक ऐसी condition आप arise कर सकते हो बल्ब के across कि उस condition में जो आपका बल्ब है वो damage हो जाए होता गया है कि अगर आपने एक फेस के अंदर दे दिया 440 वोल्ट और दूसरे फेस के अंदर दे दिया 220 वोल्ट दे तो हम दोनों फेस की ही supply रहे हैं पर मैंने neutral नहीं इस्तमाल करा है अभी आप देख भी रहे है मैंने एक में दिया है 440 वोल्ट एक में दिया है 220 वोल्ट potential difference आपको देखते ही पता चल रहा है 220 वोल्ट तो यहां पर भी bulb को 220 वोल्ट मिल गया अगर मैं एक बल्ब के across एक 440 वोल्ट की supply दो और एक 100 वोल्ट की supply दो तो आप 440 जब 100 से माइनस करोगे तो यहां पर जो potential difference आएगा वो आएगा आपका 340 340 वोल्ट का जो voltage difference है वो आपके बल्ब के across आ गया जिसकी वज़े से वो उसकी rated value से जादा हो गया जिसकी वज़े से इसका filament है जो उसका मैं जो आपका टंक्शन का नाइक्रोम का वायर लगा हुआ है वो ब्रेक हो गया तो ऐसी और जादा वीडियोस देखना चाते हैं जैसे अर्थ अपने अंदर कितना current ले सकती है थंडर स्टोम की condition में कौन सी condition सबसे जादा dangerous रहेगी और भी guys हमारी काफी जादा जो है interesting वीडियोस हैं उनका सभी का link मैं आपको description में दे दूँगा आप वहां से उसको visit कर सकते हैं thank you guys मिलते हैं next वीडियो में thank you झाल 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 झाल